Hello everyone, welcome to Goldy's tasteful kitchen. आज हम लेकर आए हैं आपके लिए ताज़े हरे मटर की कचौरी। ये लिया है हमने एक बाउल मटर, एक कप मटर, एक चम्मच Kitchen King, अदरक एक इंच, दो हरी मिर्च और ये कटा हुआ हरा धनिया दो टेबलस्पून, एक चम्मच saunf, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, Salt आपके टेस्ट के अनुसार, नमक। दो कप हमने आटा लिया है, इसमें एक चम्मच हमने नमक डाला है, स्वाद के अनुसार आप डाल लीजिए। तीन टेबलस्पून यानी वन फोर्थ कप मैंने Oil डाला है और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। Oil हमें मोइन के लिए चाहिए, यानी कचौरी जो है इसे डालने से खस्ता बनती हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। इसको चारों तरफ से मिक्स करते रहेंगे हम और अच्छे से मिक्स होने पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका आटा लगाएंगे। पानी एकदम बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो आटा बहुत गीला हो जाएगा। तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए और इसका सॉफ्ट DOUGH लगाना है हमको। वो बहुत टाइट या बहुत गीला नहीं होना चाहिए, सॉफ्ट DOUGH। ये देखिए कुछ इस तरह का। अब हम इसको लगाकर थोड़ा सा Oil का हाथ लगाकर ढककर रख देंगे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए। ये हमने हटर, हरे मटर ले लिए हैं, मिक्सी में डाल लिया है, मिर्च डाल दी है, अदरक डाल दी है, बिना पानी डाले अब हम इसको ग्राइंड कर लिए हैं और ये कुछ इस तरह का बन गया है। अब हमने Oil डाल लिया है थ्री टीस्पून या एक बड़ा चम्मच आप Oil डाल लें। पैन में गर्म हो, होने देते हैं इसको। और अब हम इसमें डाल रहे हैं जीरा और saunf. तेल गर्म होने पर हमने ये दोनों डाल दिए हैं और इसको हम भूनते हैं अच्छे से, तड़क जाइए अच्छे से। बहुत टेस्टी लगती हैं, ज़रूर बनाकर देखिएगा। और बहुत आसान तरीका भी है। आपने आटा बहुत आसानी से जैसे पूरी का लगाते हैं उसी तरह से लगाया है, बस ये थोड़ा सॉफ्ट है और मोइन अगर आप ध्यान से डालेंगे तो खस्ता बनेगी। अब हमने ये जो पेस्ट इसमें पीसा है इसको डाल दिया है। थोड़ा आप दरदरा भी रहने दे सकते हैं और ऐसा भी पीस सकते हैं, हल्का दरदरा है ये। इसको चारों तरफ से चलाते हुए हमें भूनना है और गैस जो है वो हमें स्लो टू मीडियम पर भूनना है, बहुत तेज नहीं रखनी है। इसको भूनने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए। जब ये पूरा इकट्ठा होने लगे तो खिला खिला हो जाता है, इसका पानी पूरा सूख जाता है। जैसे आप ये देख रहे हैं, हम पानी जो है वो पूरा सूख गया है और मटर जो है अच्छे ड्राई हो गए हैं। <clears throat> इसमें हमने नमक भी डाल दिया है, Kitchen king डाल दिया है, Red chilli powder डाल दिया है और ये नमक डल गया है। अब हमने नमक डाला है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए भुरभुरा बन गया है बिल्कुल, यानी कचौरी में भरने के लिए एकदम तैयार है। कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे हम और खाकर यहाँ पर चख कर देख लेंगे कि नमक कम तो नहीं है। ये आटा लग गया है, सॉफ्ट हो गया है। और अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे। पूरी की या जैसे रोटी की जितनी लोई हम तोड़ेंगे और इसको ऐसे गोल कर लेंगे, बीच में से थोड़ा सा गहरा करेंगे इसको ताकि फीलिंग को आसानी से भरा जा सके। और देखिए आटा बहुत सॉफ्ट बना हुआ है। आप इसकी मटर की गोली भी बना सकते हैं, अदरवाइज़ आप ऐसे खुला भी भर सकते हैं। और इसको अंगूठे से प्रेस करते हुए चारों तरफ से उठाते हुए नीचे की तरफ दबाते हुए फिलिंग को और सील पैक करेंगे हम इसको। इस तरह से पैक कर देंगे ताकि कचौरी जो है वो फटे नहीं। इतना अच्छे से आप इसको पैक कर दें, दबा दें, या एक्स्ट्रा आटा है तो उसको तोड़ दें। अब हम इसको बेल लेंगे। आप चाहें तो इसे हाथ से भी दबा के बढ़ा सकते हैं, बट हल्के हाथ से बेलन से आप इसको बेल भी सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा थिक कचौरी बनकर तैयार है, बहुत ही यम्मी लगती हैं। हम दूसरी कचौरी भी इसी तरह से तैयार करेंगे। फीलिंग को रखकर इसमें चारों तरफ से दबा कर भर देंगे। अंगूठे से नीचे की तरफ फीलिंग दबाएंगे और चारों तरफ से उठाते हुए इसको सील करेंगे। बहुत आसान तरीका है। मैंने आलू की कचौरी भी बनाकर डाली हुई है। इस तरह से इसको पैक कर देंगे। आप मेरी दूसरी कचौरी भी देख सकते हैं। और हल्का सूखा आटा लगा के या तेल लगा के, जैसे आपको इजी लगे, आप इसको बेल लें। देखिए बिल्कुल भी फट नहीं रही हैं, बहुत अच्छी लग रही हैं। कढ़ाई में तेल गरम होना हमने पहले से रख दिया है। इसमें कचौरी डाल देंगे। दो कचौरी हमने एट ए टाइम डाली हैं और इसको हम अब पलटेंगे नहीं, ऐसे ही हम इसको सिकने देंगे। मीडियम फ्लेम पर हमें ये सेकनी है ताकि एकदम जले नहीं। और अब ये देखिए हल्की हल्की ब्राउन हो गई हैं, हमने इनको पलट दिया है। और ऐसे ये खस्ता बनती हैं। अगर आप तेल में ज़्यादा देर तक आप इसको पड़े रहने देना मीडियम फ्लेम पर, तो ये खस्ता बन जाती है, अंदर से कच्ची नहीं रहती हैं और बहुत टेस्टी हैं। ठंड में खाने के लिए कचौरी बेस्ट हैं। तो आप जब भी बनाएं ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताइएगा कि आपकी कचौरी कैसी बनी। ये देखिए परफेक्ट हमारी कचौरी सिक रही हैं। ये मेरी लोहे की कढ़ाई जो है तलने के लिए ही है, तो थोड़ी सी आपको ब्लैक लग रही होगी क्योंकि हम आज इसमें तल रहे हैं ये कचौरियाँ। और ये देखिए है ना यम्मी कचौरी, ट्राई करेंगे।
हरी चटनी के साथ खाइए, इमली की चटनी के साथ खाइए। Thank you so much for watching my recipe. दोनों चटनी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी।